Hello everyone, welcome to StudyIQ, this is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक साइंस का सेशन लेकर मैं आता हूं। तो Common Science के सेशन में आज हम पढ़ेंगे फिजिक्स, और फिजिक्स का हम जो चैप्टर पढ़ रहे थे that is electricity. तो electricity में मैंने आपको लास्ट सेशन में क्या बताया था, सीरीज और parallel, series and parallel connections होते हैं तो किस तरीके से हम वहां पर रेसिस्टेंस को निकालते हैं। सीरीज का मतलब होता है श्रेणी क्रम और पैरेलल का मतलब होता है समांतर। तो इनमें हमने कल निकालना सीखा था कि भाई रेसिस्टेंस अगर हमें सीरीज में दिया है, पैरेलल में दिया है तो कैसे उसको निकालना है। उस पर कुछ मैंने आपको एमसीक्यू भी दिए थे, उनको भी आज हम सॉल्व करेंगे। और उसके बाद आज के जो सेशन में हम पावर के बारे में देखेंगे, ammeter voltmeter का जो कॉन्सेप्ट है उसके बारे में देखेंगे, और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे आपने घरों में देखा होगा इलेक्ट्रिक फ्यूज़ क्या होता है, इलेक्ट्रिक फ्यूज़ के साथ साथ आपने आजकल एक एमसीबी का नाम सुना होगा। ये सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो आखिरी तक चीज़ों को देखेंगे आप, जिससे आपको पूरा का पूरा ये चैप्टर है एक एक टॉपिक पर क्लैरिटी हो जाए। हम चार्ज के ऊपर ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, करंट क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, और आज हमारी बात होगी पावर पे। पावर जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपके घरों में एनर्जी मीटर लगा होता है, एक मीटर लगा होता है जिसको एनर्जी मीटर कहा जाता है, उसी से आपके महीने का बिल भी जनरेट होता है। तो आज समझेंगे कि भाई हमारे घर में जो electricity का बिल आता है उसके पीछे क्या साइंस काम करता है, तो उसको भी देखेंगे। उससे पहले जो हमें आज क्वेश्चंस करने हैं, जो कल मैंने आपको दिए थे, काफी सारे बच्चों ने उसके आंसर्स भी दिए थे, तो जिनको नहीं आए हैं क्वेश्चंस उनको बहुत अच्छे से समझेंगे। इसके अलावा और भी कोई डाउट्स होंगे तो कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताएंगे। इसके अलावा कोई भी डाउट्स हैं इन सोशल मीडिया हैंडल पे मुझसे जुड़ सकते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ ऊपर दिए गए टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड कर लेंगे। देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन जो मैंने कल दिया था, इस क्वेश्चन में था कि in a circuit the total resistance is greater than the larger resistance in the circuit. एक सर्किट में कुल प्रतिरोध सर्किट में सबसे बड़े प्रतिरोध से अधिक होता है किस चीज में? मतलब देखा जाए तो यहां पर आपको दिया हुआ है कि भाई किसी सर्किट के अंदर आपके पास रेसिस्टेंस है। कल की क्लास में हमने रेसिस्टेंस के ऊपर बात करी थी कि कुछ रेसिस्टेंस सीरीज के होते हैं, कुछ रेसिस्टेंस पैरेलल के होते हैं, जिनको प्रतिरोध कहा जाता है। तो आप ध्यान से देखेंगे आप, और इस क्वेश्चन को जिनको मीनिंग नहीं समझ में आया वो सबसे पहले मीनिंग समझते हैं। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि भाई ऐसा कौन सा सर्किट है जिसमें रेसिस्टेंस जो है, टोटल रेसिस्टेंस वो ग्रेटर होना चाहिए larger resistance in the circuit. अब आप यहाँ कंफ्यूज होंगे कि ग्रेटर भी दिया है लार्जर भी दिया है, तो उसका मतलब समझिए, वो ये कह रहा है कि ऐसा कौन सा सर्किट है अगर in a series circuit, in a parallel circuit, क्योंकि यहां पर लगा है फिलअप, तो अगर इस फिलअप में आप भरेंगे तो यहां पे क्या हो सकता है, या तो सीरीज हो सकता है या तो पैरेलल भर सकते हैं।
या फिर आइदर सीरीज आइदर पैरेलल, या नाइदर सीरीज नाइदर पैरेलल। मतलब ना तो श्रृंखला ना ही समांतर, या तो श्रृंखला या तो समांतर, यही चार चीजें हो सकती हैं। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि भाई सीरीज भी लग सकता है, तो ये सेंटेंस क्या हो जाएगा, in a series circuit the total resistance is greater than the largest resistance in the circuit. अब यहाँ पर जो है बात जो समझने वाली है वो ये है कि हमारे पास दो ही ऑप्शन हैं, एक श्रृंखला या समांतर, मतलब सीरीज या पैरेलल। मान लिया जाए ये आर वन है, ये आर टू है, ये आर थ्री है, ये लगा है सीरीज में, ये लगा है पैरेलल में, R one R two R three. अब देखा जाए तो इन दोनों से आपको एक इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकालना मैंने कल सिखाया था। मान लिया जाए कि यहाँ पर जो है वैल्यू, इस चीज की वैल्यू पाँच ओम है, इस चीज की वैल्यू दस ओम है, इस चीज की वैल्यू भी दस ओम कर दी गई। अब यहाँ पर सेम चीज आर वन की वैल्यू दस ओम, पाँच ओम और यहाँ दस दस ओम कर दी जाती है। तो हम देखते हैं कि भाई टोटल किसका, मतलब लार्जेस्ट रेसिस्टेंस किस में आ रहा है, सीरीज वाले में आ रहा है या पैरेलल में आ रहा है, क्योंकि हमने तीनों की वैल्यू सेम रखी है। क्वेश्चन भी यही पूछ रहा है कि सीरीज में अगर रेसिस्टेंस सेम है, पैरेलल में रेसिस्टेंस सेम है, तो किसमें सबसे ज्यादा आएगा। तो आप बोलेंगे कि ये तीन जो चीज है इसको तो सीधे सीधे ऐड कर दो। आर इक्विवेलेंट निकालने के लिए R one plus R two plus R three कर दीजिए। तो R one plus R two करेंगे तो five plus ten plus ten कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव हो गया, पच्चीस ओम आ गया। इसके अलावा अगर इसमें करेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, one upon R equivalent is equals to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, इस तरीके से ही निकालेंगे आप। तो यहाँ पर क्या होगा, इस चीज को ध्यान से समझिए। ये वाले का तो पच्चीस ओम आ गया है, इसका निकालना है हमको। तो इसको निकालने के लिए क्या किए करेंगे हम यहाँ पे, इसको निकालने के लिए हम यहाँ करेंगे one upon R equivalent, one upon R one की जगह जाएगा वन अपॉन फाइव, यहाँ जाएगा वन अपॉन टेन और यहाँ पर भी जाएगा वन अपॉन टेन। अब इन तीनों का अगर हम एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा। तो एलसीएम जो है नीचे टेन होगा तो इसको भी तो टेन बनाना पड़ेगा, तो यहाँ आ जाएगा two plus one plus one, तो ये कितना हो गया, तो ये हो गया four upon ten. Four upon ten मतलब one upon R equivalent is equals to four upon ten आ जाएगा। अब आपको आर इक्विवेलेंट करना है तो उसको उल्टा कर दीजिए, तो आर इक्विवेलेंट आ जाएगा टेन बाय फोर, तो ये हो जाएगा टू पॉइंट फाइव। तो जो पैरेलल में वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, टू पॉइंट फाइव ओम आ रही है, और वहीं पर सीरीज में कितना आ रहा है, ट्वेंटी फाइव ओम आ रही है। तो यही तो क्वेश्चन में पूछा है कि अगर रेसिस्टेंस कौन से ऐसे सर्किट में ज्यादा निकलेंगे, सीरीज में या पैरेलल में। तो मैंने आपको यहाँ पर दोनों ही सर्किट दिखाए, दोनों में अपने हिसाब से हमने सेम वैल्यू रखी R one R two R three की।
सीरीज में हमें 25 ओम मिल रहा है और वहीं पे पैरेलल में हमें 2.5 ओम मिल रहा है, मतलब 10 गुना कम हो जा रहा है। तो ऐसा कौन सा सर्किट है कि एक ऐसे सर्किट में कुल प्रतिरोध सर्किट में सबसे बड़े प्रतिरोध से अधिक होता है? तो किसमें होता है? तो सीधी सी बात है, श्रृंखला में होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सीरीज हो जाएगा। तो सीरीज में हमेशा आपको रेसिस्टेंस ज्यादा मिलेगा। मतलब इससे समझना है कि किसी भी वायर को जो है अगर हम यूज कर रहे हैं और अगर उसको सीरीज में हम इस्तेमाल करेंगे तो हमें ज्यादा रेसिस्टेंस, हमारे करंट को वो ज्यादा रोकेगा। मतलब ये ऐसी चीज हो गई कि भाई एक सड़क पर बहुत सारे स्पीड ब्रेकर लगा दिए गए, तो आप उस सड़क से जाने पर बहुत ज्यादा तेजी से नहीं पहुंच पाएंगे। सेम चीज करंट के साथ भी होगी। करंट अगर किसी वायर से फ्लो हो रहा है तो उसमें रेसिस्टेंस किस जगह पर ज्यादा होंगे, तो आप बता देंगे कि सीरीज कनेक्शंस में रेसिस्टेंस ज्यादा होते हैं, पैरेलल कनेक्शंस में वैसा नहीं होता है। तो ये चीज आपको समझने आई होगी। बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि it is preferable to connect bulbs in series और इन पैरेलल। बल्बों को श्रृंखला में या समांतर में जोड़ना क्या बेहतर है? मतलब अगर हम मान लिया जाए कि यहां पर आपकी एक बैटरी लगी है, ये बैटरी मान लिया जाए 10 वोल्ट की है और यहां पर एक बल्ब लगा है। अब ये बल्ब आपका यहां तो एक बल्ब दिख रहा है, मान लिया जाए आपका मन कर रहा है कि यहां पर आपको 2 से 3 बल्ब लेने हैं, तो 2 से 3 बल्ब लेने पे क्या होगा? यही होगा कि बेसिकली यहां पर एक बल्ब यहां आ जाएगा, एक बल्ब यहां आ जाएगा, एक बल्ब यहां आ जाएगा। तो it is preferable to connect bulbs in series on parallel. तो देखा जाए तो ये वाला हमने सीरीज रखा है। एक सर्किट और बनाते हैं हम, इसमें हम ले लेते हैं क्या कि भाई बल्ब जो है, एक ये बल्ब हो गया, एक दूसरा बल्ब हो गया और एक तीसरा बल्ब हो गया। अब देखिए ध्यान से, ये क्वेश्चन आपको आसानी से समझने आएगा। मान लिया जाए कि यहाँ पर 10 वोल्ट है, अब 10 वोल्ट निकलने पर यहाँ करंट मान लिया जाए 3 एम्पियर का करंट इसमें फ्लो हो रहा है। अब आपने सुना होगा कई बार कि हमारे घरों में वोल्टेज डाउन होता है तो बल्ब डिम होने लगता है या कभी हाई ग्लो करने लगता है, ये अमूमन देखा होगा आप लोगों ने। तो होता कैसे है हमारे घरों में, याद रखेंगे हमारे हाउस होल्ड आपसे कोई पूछ ले या एग्जाम्स में आए कि आपके घरों में सीरीज में सारे चीजें लगी होती हैं या पैरेलल में लगी होती हैं, तो आप बोलेंगे कि सीरीज में हमारे घरों में कोई भी चीज़ नहीं लगी होती है, हमारे घरों में जो कनेक्शन है वो पैरेलल में होता है। अब एक चीज़ यहाँ पर और ध्यान से सुन लेंगे कि सीरीज में हमेशा क्या सेम होता है, तो करंट हमेशा सीरीज में सेम होता है और वोल्टेज हमेशा पैरेलल में सेम होता है। वोल्टेज का मतलब क्या है कि भाई जो भी आपके घर में 220 230 वोल्ट आता है तो हर डिवाइस 220 230 वोल्ट पर काम करते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई डिवाइस 100 वोल्ट पे काम कर रहा है, कोई 200 वोल्ट पे काम कर रहा है, सबका जो मैक्सिमम लिमिट है वो 220 वोल्ट एसी पर ही काम करता है। तो अब ध्यान से समझिए यहाँ पर कि हमारे घरों में क्या होगा, पैरेलल यूज होता है।
मतलब इस तरह का कनेक्शन हमारे घरों में इस्तेमाल होगा। अब ये जो है यहाँ तीन बल्ब लगे हुए हैं, तो ये तीन बल्ब में से अगर मान लिया जाए कि ये बल्ब फ्यूज हो गया, ये बल्ब ने किसी भी तरह से खराब हो जाता है, तो ये करंट यहीं इसी रास्ते से आगे जाएगा और दूसरे बल्ब तक पहुंचाएगा। मान लिया जाए ये बल्ब फ्यूज हो गया, बर्स्ट हो गया, शॉर्ट सर्किट कर दिया, तो ये बाकी दो बल्ब जल पाएंगे? नहीं जल पाएंगे। लेकिन मान लिया जाए कि आपका यहाँ पर पैरेलल है, यहाँ पर भी तीन एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, तो एक एम्पियर करंट मान लिया जाए यहाँ पर चला जाए, एक एम्पियर करंट यहाँ पे चला जाए, एक एम्पियर करंट यहाँ, मतलब ये तीन अलग अलग दिशा में गए और वापस जुड़कर यहाँ पर वापस से तीन एम्पियर हो गया। तो इस कने इस चीज में आपको क्या समझने आया, मान लिया जाए ये बल्ब खराब हो जाए तो ये जो है इसका पावर यहाँ पे भले नहीं पहुंच पाएगा, लेकिन इसके पास तो आ रहा है आराम से, तो ये दोनों बल्ब चलते रहेंगे। लेकिन अगर ये बल्ब कहीं से खराब हो जाएगा तो ये आगे वाले बल्ब को जलना मुश्किल होगा। जैसे कि मान लिया जाए कि एक पाइप से पानी जा रहा है, अब पाइप यहाँ से फट जाए तो क्या आगे जाएगा पानी? नहीं जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, तीन अलग अलग पाइप्स हैं, तो इसका पानी फट भी जाए तो दो पाइप से आसानी से पानी जा सकता है। तो इसलिए जो है हमारे घरों में क्या इस्तेमाल किया जाता है, पैरेलल जो है इस्तेमाल किया जाता है, और पैरेलल में हमेशा वोल्टेज सेम होता है, तो तीनों ही चीजें सेम वोल्टेज पे काम करती हैं। और अगर वोल्टेज ही डाउन हो गया है तो बल्ब जो है डिम हो जाते हैं। तो इसलिए आपसे पूछा जाए कि क्या प्रेफरेबल है, बल्ब्स को कनेक्ट करना सीरीज में या पैरेलल में, तो आप बताएंगे कि ये जो चीज है ये हमेशा अच्छी है पैरेलल में कनेक्ट करना, हमेशा पैरेलल में होता है, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। तो ये बात आपको समझ में आई होगी। बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन है the total resistance of a circuit having two parallel resistor is 1.403 ohm. If one of the resistor is 2 kilo ohm then the other resistor will be. अब यहां पे बात की जा रही है दो समांतर प्रतिरोध वाले परिपथ का कुल प्रतिरोध कितना है, एक दशमलव चार दशमलव तीन किलो ओम। यदि एक प्रतिरोध दो दशमलव शून्य किलो ओम का है तो दूसरा प्रतिरोध कितने का होगा। अब देखिए इसके लिए सर्किट बना लेते हैं। मान लिया जाए कि यहां पर आपका ये है और इसी से निकलकर एक सर्किट बन रहा है जिसको हम बोल रहे हैं आर इक्विवेलेंट। अब यहाँ पे ये है आर वन और ये है are to. ये कैसा कनेक्शन है तो आप लोग अब देखकर बता ही पा रहे होंगे कि ये है पैरेलल कनेक्शन, जिसको क्या कहा जाएगा, समांतर परिपथ। ये सर्किट ऐसा है जिसमें ये कैसा लगा है, पैरेलल लगा है। अब देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि भाई टोटल जो है वो कितना है, 1.403, मतलब इन दोनों रेसिस्टेंस का जो आर इक्विवेलेंट है, आर इक्विवेलेंट का मतलब R one R two divided by R one plus R two, ये कितना दिया हुआ है आपको, आर इक्विवेलेंट की वैल्यू 1.403 किलो ओम।
ये दी हुई है। अब यहाँ पे एक और चीज दी हुई है आपको कि भाई वन ऑफ द रेसिस्टर, इसमें से मान लिया जाए कि कोई भी एक आर वन की वैल्यू कितनी दे दी गई है, दो ओम दे दी गई है। आपसे पूछा गया है भाई आर टू निकाल कर बताओ, मतलब आपको आर इक्विवेलेंट भी पता है, आपको आर वन भी पता है, बस आपको आर टू निकालना है। तो अब आपके सामने फॉर्मूला लिखा हुआ है कि R equivalent is equals to R one into R two divided by R one plus R two, यही है फॉर्मूला। अब देख लेते हैं इससे। अब यहां से आर इक्विवेलेंट की वैल्यू भी पता है 1.403, अब आर वन की भी वैल्यू पता है two into R two upon two plus R two, यही है। ये बात समझ में आ रही होगी आपको। तो बेसिकली अब हमको करना क्या है यहाँ पे, तो देखा जाए तो हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो आप सोचेंगे कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देखिए 1.403 is equals to two R two divided by two plus R two, यही होगा। अब एक काम करते हैं, ये टू प्लस आर टू को ऊपर भेज देते हैं, मतलब ये पूरा का पूरा टर्म जो है इंटू वन है, तो इसको यहाँ पर भेज दिया जाए, मतलब 1.403 into two plus R two is equals to two R two, ये हो जाएगा। तो कर सकते हैं, इसमें क्या दिक्कत है। तो यहाँ पर देख लीजिए, इसको हम यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। इसको मैं यहाँ पर सॉल्व कर रहा हूँ, तो यहाँ पर ध्यान से देखिए। अब क्या होगा, 1.403 इंटू टू करेंगे हम सबसे पहले, तो वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा 2.806 प्लस 1.403 R two is equals to two R two, ये हो जाएगा हमारा। अब देखिए, अब क्या करिए, इस वाले आर टू को इधर भेज दीजिए, तो ये प्लस का साइन है, उधर जाने पे माइनस हो जाएगा। तो क्या होगा, 2.806 is equals to two R two minus one point four zero three R two. अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, 2.806 आर टू कॉमन आ जाएगा, टू माइनस one point four zero three. अब देखिए इसको इतना ज़्यादा जो है सिंप्लीफाई नहीं करते हुए मैं अप्रॉक्स वैल्यू निकाल दे रहा हूँ। 2.806 is equals to R two into two में से 1.4 जाएगा, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं ये 0.6 हो जाएगा। तो आर टू क्या हो जाएगा, 2.8 डिवाइडेड बाय 0.6, तो यहाँ पर ये हो जाएगा 28 बाय सिक्स, तो आर टू हो जाएगा यहाँ से ये 14 बाय थ्री, तो ये वैल्यू आ जाएगी आर टू की, लगभग आर टू आ जाएगा 14 बाय थ्री। 14 बाय थ्री को अगर हम देखते हैं तो 14 बाय थ्री कितना हो जाएगा, थ्री।
थ्री फोर जा ट्वेल्व पॉइंट टू, तो थ्री सिक्स जा एटीन, फोर पॉइंट सिक्स ओम के लगभग आएगा। तो इसमें से देख लेते हैं कि भाई कौन सी वैल्यू 4.6 के आसपास दिख रही है। क्या 1.403 किलो ओम दिख रहा है? तो बिल्कुल नहीं, के आसपास ही नहीं है। 2 किलो ओम दिख रहा है क्या? ये भी नहीं है। 3.4 है, तो सबसे नियरेस्ट 4.6 के क्या हो जाएगा? 4.7। तो एग्जैक्टली ना भी निकले तो आप आसपास की वैल्यू पर पहुंच जाएंगे, तो आसानी से निकाल सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहली चीज़ है कि आपको जो कल की क्लास में बताया गया था सीरीज और पैरेलल के कैलकुलेशंस आने चाहिए। तो ये एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चंस है, अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको ये क्वेश्चंस बनेंगे। तो ये दोनों चीज़ें हमने पढ़ ली हैं। आज हमें कुछ और भी चीज़ें पढ़नी है तो उनको शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि भाई सीरीज और पैरेलल कनेक्शंस क्या होते हैं। तो सीरीज में हमेशा क्या चीज़ सेम होती है? तो सीरीज में हमेशा करंट सेम होता है और वोल्टेज हमेशा पैरेलल में सेम होता है। इसी चीज़ को लेते हुए हम दो चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे जो हमें पढ़ना था। एक चीज़ कहलाती है ammeter और एक चीज़ कहलाती है voltmeter. तो ध्यान से इनके बारे में समझ लीजिए। ये बताया जाता है कि भाई करंट जो है वो कहाँ सेम होता है? सीरीज कनेक्शन में, श्रेणी क्रम में करंट हमेशा क्या रहेगा? सेम रहेगा। और वोल्टेज जो होगा वो कैसा रहेगा? वो पैरेलल में सेम रहेगा। समांतर क्रम में हमेशा कैसा मिलेगा? एक जैसा मिलेगा। तो अब देखिए यहां पर क्या बात हो रही है कि मान लिया जाए कि कोई सर्किट है, जैसे कि हम यहां पर देखते हैं, ध्यान से देखेंगे इसको। ये एक सर्किट है, तो देखिए एक सर्किट लिया है हमने और इस सर्किट में क्या है, यहाँ पर है टेन वोल्ट, यहाँ पर है टू ओम, यहाँ पर है टू ओम, यहाँ पर है फोर ओम। अब देखा जाए तो इसके हिसाब से ये सर्किट ऐसा छोटा भी हो सकता है, यहाँ पर रहेगा टेन वोल्ट, ये बन जाएगा आर इक्विवेलेंट। अब आर इक्विवेलेंट आप बता सकते हैं क्या हो जाएगा, तो आर इक्विवेलेंट हो जाएगा R one plus R two plus R three. अब आर इक्विवेलेंट को इस तरीके से देखा जाए तो कितना हो जाएगा, two plus two four, four plus four eight, eight ohm है। और वोल्टेज कितना है, तो वोल्टेज है टेन। तो V is equals to I R के हिसाब से आपको I की वैल्यू क्या हो जाएगी, टेन बाई एट, मतलब फाइव बाई फोर।
फाइव बाय फोर को अगर आप देखेंगे तो फोर टू जा एट और फोर फाइव जा, तो इसका आ जाएगा आपका वन पॉइंट टू फाइव। मतलब इस सर्किट में जो करंट फ्लो होगा वो कितना होगा, वन पॉइंट टू फाइव एम्पियर का। वन पॉइंट टू फाइव एम्पियर आपको यहाँ पर भी मिलेगा, आपको यहाँ पर भी मिलेगा, आपको यहाँ पर भी मिलेगा। मतलब इस पूरे सर्किट में वन पॉइंट टू फाइव एम्पियर यूज हो रहा होगा। ध्यान से समझिए इस सर्किट को, इस पूरे सर्किट में वन पॉइंट टू फाइव एम्पियर यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, पूरे सर्किट में है। क्यों? क्योंकि हमने क्या कहा कि भाई जो करंट होता है वो किसमें सेम होता है, तो करंट हमेशा सीरीज कनेक्शन में सेम होता है। करंट हमेशा सीरीज कनेक्शन में सेम होता है। और वोल्टेज कहाँ सेम होता है, तो वोल्टेज हमेशा पैरेलल कनेक्शन में सेम होता है। ध्यान से समझिए इस बात को। सीरीज का मतलब भाई करंट इस पूरी सीरीज में एक जैसा होगा, चाहे यहां पर बात कर लें, चाहे यहां पर बात कर लें, चाहे यहां पर बात कर लें। अब देखिए एक चीज यहां पर ध्यान से समझिए, V is equals to क्या होता है, I और R होता है। मतलब किसी भी चीज पर अगर आपको वोल्टेज निकालना है तो वोल्टेज निकालने के लिए क्या चाहिए, I चाहिए और R चाहिए। मतलब उस पर कितना करंट है और उसका कितना रेसिस्टेंस है अगर आपको पता चल गया तो आप किसी के ऊपर भी वोल्टेज को आसानी से निकाल सकते हैं। अब आप बोलेंगे कि इसकी क्या जरूरत है, तो देखिए यहां पर जो हम देख रहे हैं ये एक चीज है, यहां पर भी कुछ वोल्टेज ड्रॉप होता होगा, यहां पर भी कुछ वोल्टेज ड्रॉप होता होगा और यहां पर भी कुछ वोल्टेज ड्रॉप होता होगा। मतलब यहां पर जो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है इसको हम V1 कह सकते हैं, इसको V2 कह सकते हैं, ये V3 कह सकते हैं। अब ये वोल्टेज ड्रॉप का मतलब क्या है भाई, ये यहाँ पर ये रेसिस्टेंस लगा है, मान लिया जाए रेसिस्टेंस की जगह कोई बल्ब भी लगा था, तो उस बल्ब के पास कोई रेसिस्टेंस था तो वो कुछ ना कुछ तो एनर्जी यूज कर रहा है, मतलब वो करंट का इस्तेमाल कर रहा है, खुद का कुछ रेसिस्टेंस है तो उसका भी कुछ ना कुछ वोल्टेज होगा। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए इस रेसिस्टेंस के ऊपर V1 कितना है, तो V1 क्या होगा, V1 होगा I इंटू आर। अब इस जगह पर I कितना है तो 1.25, 1.25 और R की वैल्यू कितनी है, 2 है, तो इस पे कितना हो गया 2.5 वोल्ट। मतलब इस रेसिस्टेंस के ऊपर कितना ड्रॉप हो रहा है, तो 2.5 वोल्ट हो रहा है। ऐसे ही आपसे पूछ लिया जाए V2 पे बताइए, तो V2 पे I इंटू आर, I की वैल्यू तो हर जगह सेम है, 1.25 इंटू टू, तो यहां पर भी कितना हो गया, 2.5 हो गया। मतलब 2.5 वोल्ट इधर ड्रॉप हुआ, 2.5 वोल्ट इधर ड्रॉप हुआ। अब जो है V3 निकालने को बोल दिया जाए तो V3 क्या होगा, 1.25 इंटू आर, आर कितना है यहाँ पे 4 है, तो 4 होने पर ये कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर आएगी 1.25 इंटू फोर, तो ये मिलेगा आपको 5 वोल्ट। तो अब देखिए ध्यान से समझिए, V1, V2, V3 कितना है, तो 2.5, 2.5 और 5, इन तीनों को ऐड कर दीजिए, तो V जो निकलेगा वो निकलेगा V plus V1 plus V2 plus V3। मतलब इस सर्किट के अंदर 2.5 प्लस 2.5 प्लस 5 कर दिया तो हमें क्या मिल गया, हमें वोल्टेज मिल गया 10 वोल्ट। समझ आ रही होगी बात कि ये जो 10 वोल्ट की यहाँ बैटरी लगी है, ये पूरे सर्किट में 10 वोल्ट ही तो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, ढाई इस पे हो रहा है, ढाई इस पे हो रहा है, ढाई इस पे हो रहा है। लेकिन अगर आपको करंट निकालने को बोल दिया जाए तो भाई करंट तो तीनों में ही सेम है, यहां पर भी करंट वही है, यहां पर भी करंट वही है, यहां पर भी करंट वही है, यहां पर भी, तो तीनों ही जगह आपको क्या मिल रहा है, सेम करंट मिल रहा है। तो सेम करंट मिलने पर आप क्या कमेंट कर सकते हैं, आप ये बता सकते हैं कि भाई सीरीज कनेक्शन में कहीं पर भी करंट देखो तो एक जैसा ही होता है। तो इसलिए जो है करंट की वैल्यू अगर आपसे बोला जाए कि निकाली जाए तो आप कैसे निकालेंगे, तो करंट निकालने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट यूज करेंगे कि भाई सर्किट में, अब देखकर तो यहाँ पर तो हमने सॉल्व करके बताया, लेकिन अगर आपसे कोई पूछ ले कि भाई इस सर्किट में देखकर बता दो कि इस वायर से कितना करंट फ्लो हो रहा है, तो आप बता पाएंगे? नहीं बता पाएंगे। ये तो हमें वैल्यू दी हुई है कि यहाँ से इतना निकल रहा है, हमको फॉर्मूला पता था तो हमने निकाल ली। तो अब इसके लिए क्या होता है, ओ, अ, मतलब नॉर्मली हम क्या यूज करते हैं, हम इंस्ट्रूमेंट्स का यूज करते हैं। ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो करंट की वैल्यू निकाले उसको कहा जाता है ammeter. तो ammeter क्या होता है, हमेशा आपका करंट की वैल्यू निकालने के लिए काम आता है, क्योंकि ammeter का मतलब एम्पियर किसकी यूनिट है, करंट की। तो एम जो मीटर है वो करंट निकालेगा। तो अब ये एग्जाम में बहुत सिंपल सा क्वेश्चन आता है कि भाई आपका जो ammeter है वो सीरीज में लगाया जाए या पैरेलल में निक-, लगाया जाए जिससे करंट की वैल्यू पता की जाए। तो आप लोग बोलेंगे कि सर अगर सीरीज में करंट सेम होता है तो ammeter को भी सीरीज में लगा दिया जाए। तो बिल्कुल सही है आपका यहाँ पे ऑब्जर्वेशन। अगर हम ammeter को सीरीज में लगा देते हैं, ammeter को सीरीज में लगा देते हैं तो कोई भी वोल्टेज होगा, यहां से निकला होगा, यहां से निकला होगा, फिर यहां से निकलने के बाद यहां पर आया होगा, तो यहां पर तो सेम ही रहेगा। तो ammeter को हमेशा कहाँ लगाया जाता है, सीरीज में लगाया जाता है। ध्यान से सुन लीजिए, कैसा कहाँ लगाया जाता है, तो श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। और श्रेणी क्रम में सीरीज में लगाने के साथ साथ अगर आपसे पूछा जाए कि भाई किसी आइडल ammeter का रेसिस्टेंस कितना होना चाहिए, एक आइडल, आइडल का मतलब होता है आदर्श, और साइंस में आइडल वर्ड बहुत बार आता है। आइडल कंडीशन वैसे होती नहीं है, मतलब ऐसी चीज आपको नॉर्मल पॉसिबल नहीं है। तो अगर हम बात करें कि आपका आइडल ammeter का रेसिस्टेंस कितना होना चाहिए, कितना प्रतिरोध होना चाहिए, तो इसका आइडल रेसिस्टेंस का प्रतिरोध बताया जाता है कि जीरो ओम होना चाहिए। अब आप सोचेंगे कि सर ये जीरो की क्या जरूरत थी, तो ध्यान से देखिए, अभी आपको समझने आ जाएगा दो मिनट में। यहां पर सेम सर्किट है, कोई दिक्कत नहीं थी, हमको यहां पर करंट नापना था। आप बोलेंगे सर निकाल तो लिया है, 1.25 ओम आ रहा है, 1.25 एम्पियर आ रहा है, इसमें क्या दिक्कत है? ये तो आपने लगाकर देख लिया। मान लिया जाए आपने सीरीज में यहां पर एक ammeter लगा दिया, यहां पर आपने एक ammeter को इंसर्ट कर दिया। अब मान लिया जाए इस ammeter का जो रेसिस्टेंस है, जैसे इनका रेसिस्टेंस है वैसे ammeter का भी तो कुछ रेसिस्टेंस हो सकता है। मान लिया जाए कि ammeter का रेसिस्टेंस दो ओम है। अब जब आपने बिना ammeter के नापा तो आपने निकाल लिया two plus two plus four, तो ये एट ओम है। लेकिन जैसे ही आपने ammeter लगाया तो इसका भी कुछ आ गया टू ओम। तो क्या होगा, क्या होगा कि आर इक्विवेलेंट निकालने के लिए आपको अब करनी पड़ेगी एक और मेहनत कि R one plus R two plus R three, फिर ammeter का आर फोर। मतलब क्या करेंगे आप, two plus two plus four plus two, तो कितना हो गया सिक्स फोर प्लस टेन, मतलब इसका कितना आ गया आर इक्विवेलेंट, टेन ओम आ गया। अब वोल्टेज कितना है, टेन ही है, तो V is equals to I R के हिसाब से ये हो गई वैल्यू टेन, आई की वैल्यू निकालनी है, आर गया यहाँ पर टेन, तो आई की वैल्यू इस केस में आ जाएगी वन एम्पियर। अब इस केस में अगर वन एम्पियर आ गई तो दिक्कत क्या है, आप बोलेंगे कि सर इस केस में तो वन पॉइंट टू फाइव आ रही थी। ये तो ये मतलब हुआ कि अगर आपने कहीं पर जाकर किसी चीज को चेक करना था, चेक करने जब आप गए तो आपको सही कैलकुलेशन मिल गया, लेकिन कहीं पर मान लिया जाए कोई करप्शन हो रहा है, कोई भ्रष्टाचार हो रहा है, कहीं पैसे खाए जा रहे हैं, आप जैसे ही चेक करने जाते हैं आपको सही कैलकुलेशन मिल जाता है, तो फायदा क्या हुआ। वैसे ही इस ammeter को आपने जब लगाया तो इस ammeter ने बताया कि भाई इस सर्किट में तो एक एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है। अब आपने इस पे कोई डिवाइस लगा दिया कि मानकर कि इस सर्किट में तो एक एम्पियर का ही करंट फ्लो होता है, लेकिन मान लिया जाए कि वो सर्किट में कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट लगा था जिसमें 1.125 तो बह-, बहेगा, 1.25 एम्पियर बहेगा, लेकिन उस इंस्ट्रूमेंट की इतनी लिमिट ही नहीं थी झेलने की, एक एम्पियर से जैसे ही गया वो चीज़ बर्स्ट हो गई, तो आपका सर्किट खराब होगा। तो इसलिए जो है ammeter आपको बताएगा कि भाई सही क्या होना चाहिए। तो आप बोलेंगे तो ammeter तो गलत बताता है, तो ammeter को क्यों इस्तेमाल करते हैं? तो भाई इसलिए कहा जाता है कि किसी आइडल ammeter को लगाना चाहिए। एक आदर्श ammeter क्या होना चाहिए, जिसका रेसिस्टेंस कम से कम हो, क्योंकि उसके खुद रेसिस्टेंस होने से इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस में डिफरेंस आ जाता है, और जहां डिफरेंस आएगा तो करंट की वैल्यू कम आ जाएगी। और अगर कोई ammeter है, कोई आदर्श ammeter है जिसका क्या हो, जिसका जीरो हो, तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर क्या होगा, आर फोर जीरो लोगे, यहां पर एट ओम ही आएगा और आपका आंसर 1.25 एम्पियर ही आएगा। तो इस केस में आप आसानी से क्या निकाल सकते हैं, आसानी से निकाल सकते हैं आपका करंट किस सर्किट में कितना फ्लो हो रहा है। तो ये काम हो जाता है किसका, ammeter का। तो समझ में आ गया होगा कि ammeter कहाँ यूज करना है, series में यूज करना है। उसका एक आदर्श ammeter का कितना रेसिस्टेंस होना चाहिए, कितना प्रतिरोध होना चाहिए, तो आप बता देंगे कि जीरो होना चाहिए। वैसे होता नहीं है, हर एक चीज का रेसिस्टेंस होता है, तो इसलिए कुछ ना कुछ वैल्यू जब निकाली जाती है ammeter में तो कंसिडर किया जाता है, उसका भी रेसिस्टेंस निकाल लिया जाता है और फॉर्मूले में रखकर उससे जो है मैनेज किया जाता है। तो अब ये तो बात हो गई किसकी, रेसिस्टेंस की, कि series वाली बात हो गई, मतलब ammeter आपको अच्छे से समझने आ गया होगा। अब एक और चीज बची है जिसको क्या कहा जाता है, voltmeter. अब voltmeter कहाँ लगाया जाए, तो ये भी एक बहुत बड़ी जो है चिंता का विषय कि भाई voltmeter को भी तो लगाना है। तो voltmeter को लगाने के लिए हम देखते हैं यहाँ पे, तो voltmeter को देख लेते हैं कि भाई क्या स्थिति होती है voltmeter के साथ। तो देखिए यहां पर देख लेते हैं voltmeter के लिए। मान लिया जाए ये एक सर्किट है, इसका भी है टेन वोल्ट। अब यहां पर रेसिस्टेंस ये आर वन, ये आर टू, ये आर थ्री। अब यहां पर मान लिया जाए ये टू ओम, ये टू ओम और ये हो गया फोर ओम। सेम सर्किट जैसा हमने series में लिया था वैसा ही पैरेलल में ले रहे हैं, लेकिन अब बात क्या हो रही है, बात अब यहां पर थोड़ी सी डिफरेंट हो जाती है। अब यहां पर आई की वैल्यू जो है, देखिए ये वाला जो केस था अभी यहां पर हमने जो देखा था, तो मैंने यहां पर V1 भी निकाला था, V2 भी निकाला था, V3 भी निकाला था। V1 की वैल्यू कितनी थी 2.5, V2 की वैल्यू कितनी थी 2.5 और V3 की वैल्यू कितनी थी 5, यही तो निकाला था। अब यहां पर देखिए केस थोड़ा सा बदल गया है। यहां पर R1 जो है वो 2 है, R2 भी 2 है, R3 भी 2 है। तो आप बोलेंगे केस कहां बदला, लेकिन ये सब चीजें कैसी आ गई हैं, ये आ गई हैं पैरेलल में, वहां पे थी series में। अब देखिए इस सर्किट को सिंप्लीफाई करना है तो क्या करना पड़ेगा, इस सर्किट को इस तरीके से बनाने के लिए आपका यहाँ 10 वोल्ट होगा और यहाँ पे होगा आर इक्विवेलेंट। अब वहां आर इक्विवेलेंट निकाला था तो कितना आ गया था, आठ आ गया था, लेकिन यहाँ पर आर इक्विवेलेंट आना चाहिए। तो आर इक्विवेलेंट के लिए क्या चीज होती है, तो आर इक्विवेलेंट लाने के लिए आपके पास या तो यह है कि वन अपॉन आर इक्विवेलेंट कर दो और one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, इस तरीके से ही निकालते हैं। तो निकाल लेते हैं इसी फॉर्मूले से, क्या दिक्कत है। तो one upon R equivalent is equals to one upon two plus one upon two plus one upon four. अब देखिए एलसीएम क्या आएगा, तो आप बता पाएंगे कि भाई इसका एलसीएम तो फोर ही आएगा। तो नीचे आ गया फोर, यहाँ पर आ जाएगा two plus two plus one. तो ये हो गया आपका one upon R equivalent is equals to, ये ऊपर आ गया फाइव और नीचे आ गया फोर। तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू हो गई फोर अपॉन फाइव, ये वैल्यू हो गई। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं कि भाई ये कितनी वैल्यू आ रही है, फोर अपॉन फाइव आ रही है। तो फोर अपॉन फाइव को आप ऐसे भी निकाल सकते थे कि इनको आर वन और आर टू कर लेते, पहले इन दोनों को सॉल्व कर लेते। तो two into two plus two plus two, तो ये कितना हो जाता फोर अपॉन फोर, ये आ जाता वन। तो इन दोनों को आप छोटा करके लिख सकते थे, ये सर्किट मतलब ऐसा हो जाता, ये हो जाता वन और ये बचता फोर, क्योंकि आपने इन दोनों को सॉल्व कर दिया, मैंने जो बताया था R one R two divided by R one plus R two. अब यहाँ पे ये दोनों पैरेलल हैं तो फिर कर दो one into four upon four plus one, तो ये कितना हो जाएगा फोर अपॉन फाइव। तो ऐसे भी फोर अपॉन फाइव आ रहा है, ऐसे भी फोर अपॉन फाइव आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखा जाए तो भाई आई की वैल्यू क्या होगी, आई की वैल्यू सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, V is equals to I R, तो I is equals to V upon R. अब देखिए आई की वैल्यू हो जाएगी ten upon four upon five, तो फोर अपॉन फाइव को क्या कर सकते हैं हम, तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पे जाने पर आई की वैल्यू देखिए, या तो क्या किया जाए फोर अपॉन फाइव को आप ऐसे डायरेक्ट भी लिख सकते हैं या तो डेसिमल में लिख सकते हैं, मतलब कैसे लिख सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगी वैल्यू, फोर अपॉन फाइव को आप डेसिमल में ही लिख लीजिए तो वो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर आएगा पॉइंट, ये हो जाएगा जीरो, तो ये कितनी वैल्यू हो जाएगी, ये हो जाएगी आपकी फाइव एट जा फोर्टी। तो ये जो आर है, इस आर की वैल्यू कितनी है, point eight ampere, point eight ohm. अब देखिए यहाँ से ध्यान से जो हमें समझना है उसी की तरफ बढ़ रहे हैं हम। तो भाई आर की वैल्यू यहाँ पे हो गई पॉइंट एट ओम। अब पॉइंट एट ओम में ऊपर टेन है, नीचे पॉइंट एट है, तो अब करंट क्या हो जाएगा, तो करंट जो है ये हो जाएगा, इसको आप लिख सकते हैं हंड्रेड अपॉन एट, क्योंकि ये डेसिमल हटाएंगे तो जीरो ऊपर चला जाएगा। ये हो जाएगा फिफ्टी अपॉन फोर या फिर ट्वेंटी फाइव अपॉन टू या फिर ट्वेल्व पॉइंट फाइव। देखिए इस सर्किट में कितना करंट बहेगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव। अब ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव जो है इसमें से यहाँ पर आने पर इस वाले पॉइंट पे आने पर कुछ यहाँ पर जाएगा, कुछ यहाँ पर जाएगा और कुछ यहाँ पर जाएगा, इस तरीके से। मतलब इस 12.5 के तीन टुकड़े होंगे, I one, I two, I three. I one, I two, I three जो होंगे, इनको देखा जाए तो देखा जाए तो इस पर भी कुछ ना कुछ ड्रॉप होगा, इस पर भी कुछ ड्रॉप होगा, इस पर भी कुछ ड्रॉप होगा। तो ये जो 12.5 आपको मिल रहा है ये किसके बराबर होगा, I one plus I two plus I three के। ध्यान से देखिए, यहाँ पर ये जो करंट है सेम नहीं रहेगा, कुछ इस ब्रांच पे जाएगा, कुछ इस वाली ब्रांच पे चला जाएगा, कुछ इस वाली ब्रांच पे चला जाएगा, और ये फिर आखिरी में मिलकर फिर आई हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ से पूरा निकलने के बाद I one, I two, I three I के ही इक्वल होगा। तो इससे फायदा क्या है, इससे ये चीज है कि भाई आपका इस वाली ब्रांच पर जो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा होगा वो इसके बराबर होगा। कैसे, जैसे मान लिया जाए यहां पर आ रहा है I three, I three into four is equals to I two into two equals to I one into two, मतलब ये तीनों आपस में पैरेलल हैं, और ये अगर ये आपस में तीनों पैरेलल हैं तो इन दोनों पे जो करंट होगा वो कैसा होगा, सेम होगा। मतलब इन तीनों पर जो वोल्टेज होगा वो सेम होगा। और अगर किसी चीज में वोल्टेज सेम होता है तो उसको नापने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है, voltmeter. तो voltmeter हमेशा आप कहाँ लगाओगे, voltmeter हमेशा इनके पैरेलल में लगाओगे, जैसा कि उस सर्किट में भी था। अभी ध्यान से देखिए, इस तरीके से मैं आपको करंट की वैल्यू भी निकाल कर बता दूंगा। तो देखा जाए तो बेसिकली होगा क्या, यहां पर आई टू इंटू टू, यहां पर आई वन इंटू टू, मतलब इन दोनों पर जो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है वो हमेशा बराबर ही आ रहा है। तो I one two is equals to I two two, तो यहां से टू से टू कैंसिल है, मतलब I one is equals to क्या हो गया, आई टू हो गया। इसके बाद देखिए आई थ्री, आई थ्री क्या हो जाएगा, आई थ्री को अगर हम देखते हैं तो अगर यहां पर बात की जाए तो ये दोनों कैसे हैं, ये दोनों आपस में इक्वल हैं, और ये किसके इक्वल हैं, आई थ्री के इक्वल है। तो अगर एक इक्वेशन हम ढूंढने की कोशिश करें तो आई थ्री क्या आ जाएगा, I three four is equals to two I two, तो टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा, मतलब टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो I two is equals to two I three के इक्वल होगा। समझिए यहां पर ध्यान से समझिए, I two is equals to two I three और आपका I one is equals to I two ही है। अब इससे क्या निकाल सकते हैं आप, इससे ध्यान से देखिए, हमको निकालना है आई वन, आई टू और आई थ्री। तो इसको ध्यान से देखिए, I one plus I two plus I three कैसे निकालते हैं, तो इस वाले चीज को हम लोग, अ, सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यहां तक आपको समझ में आ चुका है कि कैसे हमने आर इक्विवेलेंट निकाला, आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कैसे निकाली, और सारी चीजें मैंने यहाँ पर बता दी है। अब थोड़ा सा हम लोग I one, I two, I three को निकालते हैं। अब आप सोच रहे होंगे वो निकालने की जरूरत क्यों है, तो बहुत ज्यादा जरूरत है, उसी से आपका voltmeter का कॉन्सेप्ट आसानी से क्लियर हो जाएगा। तो दो मिनट आप पेशेंस रखेंगे, उसके बाद हम इस चीज को भी सॉल्व कर लेंगे।
तो देखिए आपके पास क्या है, 12.5 is equals to I one plus I two plus I three है। इसके अलावा आपके पास दो चीज़ें और आ गई हैं। आपको ये पता चल चुका है कि आई वन जो है वो आई टू के इक्वल है, और यहीं से आपको एक चीज़ और पता चल गई है कि जो आई टू है वो किसके इक्वल है, टू आई थ्री के इक्वल है। अब ध्यान से यहाँ पर देखेंगे और चीज़ों को समझेंगे। अगर हम यहाँ पर ऐसा कुछ करते हैं कि अगर हम आई टू की जगह यहाँ पर आई वन भी लिख सकते हैं, तो I one is equals to क्या हो जाएगा, टू आई थ्री हो जाएगा। और आई थ्री की वैल्यू क्या लिखी जा सकती है, आई वन बाई टू हो सकती है। अभी ऐसा क्यों कर रहा हूं मैं, क्योंकि अभी दो मिनट में आपको ये चीज़ समझ में आएगी। हमारे पास यहाँ आई थ्री की वैल्यू भी है, हमारे पास यहाँ पर आई टू की वैल्यू भी है और आई वन की भी वैल्यू है। तो देखिए इसी इक्वेशन में हम क्या करते हैं, 12.5 is equals to I one, I one ही रहेगा, आई टू को हम आई वन भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पे हमने इसको भी आई वन कर दिया, और आई थ्री को भी क्या लिख सकते हैं, आई वन बाय टू। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इस पूरे चीज से आपको किसकी वैल्यू मिल जाएगी, इस पूरे चीज से आपको आसानी से मिल जाएगी आई की वन की वैल्यू। अब देखा जाए तो यहाँ पर जाएगा टू एलसीएम, तो टू एलसीएम जाने पर इसको भी टू से इंटू करना पड़ेगा, two I one plus two I one plus I one upon two. ये टू यहाँ जाएगा तो ये हो जाएगा twenty five is equals to two I one plus two I one plus I one. तो यहाँ से आ जाएगा twenty five is equals to five I one, और आई वन की वैल्यू हो जाएगी ट्वेंटी फाइव बाय फाइव, तो ये आ जाएगा आपका कितना, फाइव। तो आपका यहाँ से ध्यान से समझिए, आई वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फाइव एम्पियर। इसके अलावा आई टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आई टू की भी हो जाएगी फाइव एम्पियर। क्यों हो जाएगी, वो इसलिए हो जाएगी क्योंकि I one is equals to I two ही था। इसके बाद जो आई थ्री है, आई थ्री का मतलब क्या है, तो आई वन मतलब फाइव बाई टू, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी टू पॉइंट फाइव एम्पियर। अब इससे निकालने से फायदा क्या होगा, इससे ये फायदा होगा कि इस वाली ब्रांच पे कितना एम्पियर जा रहा है, इस वाली ब्रांच पे कितना जा रहा है और इस वाली ब्रांच पे कितना जा रहा है, आप आसानी से बता सकते हैं। जैसे देखा जाए तो देखा जाए तो आपको यहाँ पर तीन वैल्यूज पता चल चुकी हैं। आई वन की याद रखेंगे कितनी है, आई वन जो है वो आपका है फाइव एम्पियर, आई टू भी फाइव एम्पियर और आई थ्री है टू पॉइंट फाइव। तो आप देखिए ये वापस से सर्किट मैं बनाता हूँ जिससे आपको क्लैरिटी हो जाए और इसको समझने की कोशिश करते हैं। हमने सर्किट जो बनाया था मैं वापस से वही सर्किट बना रहा हूँ। इसमें हमारे पास ये तीन रेसिस्टेंस हुआ करते थे। वापस से देख लीजिए, यहाँ पर आपका 10 वोल्ट था, इसके बाद ये हमारा निकला था 12.5 एम्पियर, और यहाँ से आपका ये R1, R2, R3, ये तीन चीजें हुआ करती थी। इसमें R1 मैंने आपको बताया था 2 एम्पियर, R2 2 ampere, 2 ओम और R3 था 4 ओम। यही सर्किट था। अब इससे ही मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर चला गया I1, यहाँ पे चला गया I2 और यहाँ पे चला गया I3। I1 की वैल्यू आपने कितनी निकाल ली तो 5 एम्पियर, I2 की वैल्यू कितनी निकाल ली 5 एम्पियर और I3 की वैल्यू कितनी निकाल ली 2.5 एम्पियर। ये सारे डेटा हमने उसी सर्किट को सॉल्व करके बनाया है। अब इस सर्किट को देखकर आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, बस ध्यान से देखिए। अगर आपको इसका वोल्टेज पता चल जाए तो आप इसके बराबर बता सकते हैं, इसके का पता चल जाए तो इन दोनों के बराबर बता सकते हैं। और अगर इनके पैरेलल में आपने voltmeter लगा दिया तो ये voltmeter तीनों का ही बता देगा। कैसे बता देगा तो देखिए, I one into R two, इस पे वोल्टेज कितना होगा, ये V1 मान लेते हैं, इसको V2 मान लेते हैं, इसको V3 मान लेते हैं। तो V1 क्या होगा, V1 होगा I1 into R one, V two होगा I two into R two और V3 होगा I three into R three. आपके पास सबकी वैल्यू है R one, I one, R two, R two, I two, R three, I three. तो अब यहां से आप देखिए तो V1 is equals to V two is equals to V three होना चाहिए, क्योंकि पैरेलल में क्या सेम होता है, यही तो हम बोल रहे हैं कि पैरेलल में होता है वोल्टेज सेम। तो ये तीनों अगर सेम आ गए तो हमारे यहाँ पे कंडीशन पूरी हो जाएगी। I one की वैल्यू कितनी है 5, आर वन की वैल्यू कितनी है 2, हो गया 10 वोल्ट। यहां पर आई टू की वैल्यू कितनी है 5, आर टू की वैल्यू 2 है, ये भी आ गया 10। आई थ्री की वैल्यू है 2.5, आर थ्री की वैल्यू है 4, ये भी हो गया 10 वोल्ट। अब देखिए ये इससे ये चीज तो क्लियर हो गई कि वोल्टेज जो है पैरेलल में क्या होता है, सेम होता है। लेकिन एक चीज और पता चल रही है कि भाई बैटरी तो कितनी की थी, सिर्फ 10 वोल्ट की थी। इस 10 वोल्ट की बैटरी से आप तीनों ही जगह पर 10 वोल्ट, 10 वोल्ट और 10 वोल्ट का इस्तेमाल कर पा रहे हैं। तो इससे क्या हो गया, इससे ये चीज हो गई कि भाई पैरेलल में यूज करते हुए सेम पावर को आप यूज करके पूरे सर्किट में इस्तेमाल कर लेते हैं और उतना ही सेम पावर इस्तेमाल किया जाता है। मतलब आपके घरों में 230 वोल्ट आ रहा है, उस 230 वोल्ट से आपका बल्ब भी जल रहा है, आपका फ्रिज भी चल रहा है, आपका एसी भी चल रहा है, आपकी टीवी भी चल रही है, सारे इंस्ट्रूमेंट उसी जो है एक दो सौ बीस, दो सौ बीस या 230 से चल जाते हैं। तो पैरेलल कनेक्शन का ये फायदा होता है। तो पैरेलल कनेक्शन का ये फायदा होने के साथ साथ हमने यहाँ पर ये भी समझ लिया कि भाई ये जो चीज है कि voltmeter हमेशा कहाँ लगाना है, तो voltmeter हमेशा लगाना है पैरेलल में।
समांतर में। क्यों लगाना है? क्योंकि वहां पर हमेशा वोल्टेज सेम होता है। ये एक बात पता चल गई। तो इसको हमेशा लगाना है voltmeter को पैरेलल में, ये एक चीज अच्छे से याद रखेंगे। और अगर आपसे पूछ लिया जाए, जैसे ammeter का मैंने आपको बताया था कि एक आदर्श ammeter, एक आइडल ammeter का रेसिस्टेंस कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। वैसे ही voltmeter का कितना होना चाहिए, तो इनफाइनाइट होना चाहिए। अब आप सोचेंगे इनफाइनाइट की क्या जरूरत थी? इनफाइनाइट का ये था कि अगर यहां से करंट फ्लो होगा तो करंट हमेशा फॉलो करता है लो रेसिस्टेंस पाथ, हमेशा कम प्रतिरोध वाला रास्ता तय करता है। जैसे आप सड़क पर जा रहे हैं तो कहीं ट्रैफिक होगा तो आप वो रास्ता तय करेंगे जो खाली रोड होगी वो करेंगे, तो बिट बट ऑब्वियस बात है कि आप जो है खाली रास्ते पे जाएंगे। तो ऐसे ही करंट भी करता है कि करंट शॉर्टकट लेता है, ऐसे रास्ते जहां पर बहुत ज्यादा रेसिस्टेंस उसको फॉलो नहीं करता है। क्यों ऐसा बोल रहे हैं? क्योंकि अगर यहां से करंट कुछ भी निकला, मान लिया जाए ये आई है, तो अगर इसका भी कुछ रेसिस्टेंस होगा तो यहाँ पे क्या होगा, एक आई वन यहाँ जाएगा और आई टू यहाँ जाएगा। अब जैसे ही आई वन यहाँ पर कम गया तो voltmeter तो गलत बताएगा, इसलिए voltmeter आदर्श होने पर इनफाइनाइट होना चाहिए। तो ये आपको समझ में आ गया होगा ammeter और voltmeter कैसे काम करता है। इसके अलावा अगर आपको ammeter पता चल गया तो आपको करंट की वैल्यू पता चल गई, voltmeter पता चल गया तो वोल्ट की वैल्यू पता चल गई। अगर ये दोनों वैल्यू आपके पास है तो आप एक और चीज निकाल सकते हैं जिसको कहा जाता है पावर। तो आज हमको थोड़ा सा Electric power के बारे में भी समझ लेते हैं। Electric power जो है विद्युत शक्ति कहलाती है कि the rate at which electric energy is dissipated और consumed an electric current, the SI unit is power is volt. मतलब क्या है इसका? ये दर जिस पर विद्युत धारा, विद्युत ऊर्जा का अपव्यय या उपभोग किया जाता है उसको कहा जाता है आपकी शक्ति। जैसे आपने देखा होगा, आप कभी मार्केट में बल्ब लेने जाएंगे तो आपको बताया जाएगा ये इतने वोल्ट का बल्ब है। तो वोल्ट जो होता है, जो वॉट होता है, ये वॉट आपको क्या बताता है? ये पावर बताता है। तो आपने एक, जब मैंने आपको वर्क एनर्जी पावर वाला लेक्चर पढ़ाया था तब मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था पावर का। पावर इज इक्वल्स टू होता है work done by time taken, ये हमने वहां पढ़ा हुआ है। लेकिन यहां पे हम क्या पढ़ रहे हैं, यहां पर हम जो पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं दूसरा पावर, ये Electric power है। इसको निकालने का क्या तरीका होता है, तो पावर जो है सिंपल से आप वोल्टेज और करंट का इनटू कर दीजिए, मतलब V इंटू आई कर दीजिए तो आपको ये सर्किट में पावर निकल जाएगा। और जो कमर्शियल यूनिट है इलेक्ट्रिक एनर्जी की वो होती है किलोवाट आवर। ये मैं वर्क एनर्जी पावर वाले चैप्टर में पढ़ा चुका हूं, इस पे मैंने आज एक न्यूमेरिकल भी दिया है, तो वो आप तभी कर पाएंगे जब आपने वो लेक्चर देखा होगा। तो आप याद रखेंगे कि भाई पावर क्या होता है, तो पावर इलेक्ट्रिक सर्किट में वोल्ट इनटू करंट होता है। अगर किसी के पास वोल्टेज नहीं है तो वो क्या करे, वो वोल्ट की जगह आई स्क्वायर आर भी लिख सकता है, क्योंकि वोल्टेज क्या होता है, आई आर होता है। तो इसको आप रिप्लेस कर सकते हैं, आई स्क्वायर आर से भी कर सकते हैं, वी स्क्वायर अपॉन आर से भी कर सकते हैं, तो वोल्ट पावर आप आसानी से निकाल सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें जैसे बल्ब, इस बल्ब के बारे में भी बात कर लेते हैं। इस बल्ब के अंदर क्या होता है, फिलामेंट होता है, जो कि मोस्टली किससे बना होता है, टंगस्टन से बना होता है।
और अगर ये जो है आपका जो फिलामेंट है ये ब्रेक हो जाता है तो ये ब्रेक होने पर आपका बल्ब फ्यूज हो जाता है। तो ये जो फिलामेंट है इसी से पूरा का पूरा सर्किट जुड़ा होता है और सर्किट कहीं ब्रेक हो गया तो आपका काम खत्म, बल्ब खराब हो जाएगा। इसके अलावा कई तरह के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो घरों में इस्तेमाल किए जाते हैं, इन पर भी हम बात करेंगे। आज के सेशन में हमने काफ़ी कुछ चीज़ें डिस्कस कर ली हैं, तो नेक्स्ट सेशन के लिए इसको रखते हैं और इस पर जो है आगे हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, फ्यूजेस के बारे में पढ़ना है, एमसीबी क्या होती है इनके बारे में भी पढ़ना है, तो ये नेक्स्ट सेशन में लेंगे हम। तो आज के क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो इसमें देखिए, तो यहाँ पर दिया है a hundred volt electric bulb is use for ten hours. एक सौ वॉट का बल्ब जो है वो दस घंटे तक इस्तेमाल किया जा रहा है। What will be the cost of electricity consumed if the consumption cost is five rupees per unit? एक सौ वाट का बिजली का बल्ब दस घंटे के लिए उपयोग किया जाता है। खपत की गई बिजली की लागत क्या होगी यदि खपत लागत पांच रुपए प्रति यूनिट है? पांच रुपए लगेंगे, दस रुपए लगेंगे, पच्चीस लगेंगे या पचास लगेंगे? तो ट्राई जरूर करेंगे, नहीं आएगा तो कल मैं इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। इसके बाद देखिए अगला question, the value of one kilo watt hour. ये क्वेश्चन सबको बनना चाहिए, क्लास में पढ़ा चुका हूं मैं। एक किलो वाट घंटे का मान कितना होता है? Three point six into ten to the power six joules, three point six into ten to the power three joules. तो ये आप लोगों ने क्लास में पढ़ा हुआ है, तो इसको आप आसानी से कर पाएंगे। इसके बाद एक ये क्वेश्चन है और आज का ही क्वेश्चन है, आज का ही अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ा है हमने इसको। Electric bulb is connected to 220 volt generator, the current is 0.5 ampere, the power of bulb is. अब यहाँ पे आपको वोल्ट भी दिया है, करंट भी दिया है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आंसर बताना है, यूनिट का ध्यान रखना है। एक बिजली के बल्ब को 220 वोल्ट के जनरेटर से जोड़ा जाता है, करंट 0.5 एम्पियर है, बल्ब की शक्ति क्या होगी? 110, 110 वोल्ट वॉट, इसका ध्यान रखना है। तो इसमें आप जल्दी से जो है कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करेंगे। इसके अलावा और भी कोई डाउट्स होते हैं तो इन सोशल मीडिया हैंडल पे मुझसे जुड़ सकते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ ऊपर दिए गए टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड कर सकते हैं। होप सारी चीजें आपको क्लियर होंगी। जो भी डाउट्स आएंगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे। Thank you very much for watching this, have a great day.